इस वीडियो में बात करने वाले हैं Assam Rifle Rally Bharti tradesman and technical का जो है कैसे आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। Step by Step मैं आपको जो है मोबाइल से फॉर्म फिल करके बताने वाला हूं, ताकि आपको फॉर्म फिल करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। तो फ्रेंड्स ये देख सकते हैं इसका ऑनलाइन का पोर्टल है और यहाँ पे ये ऑफिशियली वेबसाइट है Assam rifles dot G O V dot in. और इस वेबसाइट पर आने के बाद से आपको क्या करना है, थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पे आपको देखिए एक ऑप्शन मिलेगा ऑनलाइन फॉर्म का। आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसका जो है ऑनलाइन का जो है पोर्टल खुल जाएगा कुछ इस प्रकार से। एक और मैं आपको तरीका बताता हूँ कैसे। तो आप जो है क्या करेंगे, गूगल ओपन कर लेंगे अपने जो है मोबाइल में, गूगल डॉट कॉम आप सबको पता ही है। और यहाँ पे आपको सर्च कर लेनी है, क्या सर्च करनी है, डिफेंस जॉब पोर्टल। इतना आप सर्च करेंगे तो आपके सामने एक जो है वेबसाइट खुलेगा defence job portal dot com. देख रहे हैं यहाँ पे, ये आपको ओपन करना है। और इसके बाद से यहाँ पे आपको जो है एक पोस्ट आपको मिलेगा Assam Rifles Rally. देख सकते हैं यहाँ पे Assam Rifles technical and tradesman recruitment rally और एक बारह सौ इक्यासी पोस्ट पे भर्ती निकाली गई। आप इस पर क्लिक करेंगे तो इससे रिलेटेड जो भी जानकारी है, शॉर्ट इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाता है। जैसे कि यहाँ पे कितना सीट है और यहाँ पे टोटल पोस्ट कितना है, कब से कब तक फॉर्म फिल करे जाएंगे, एप्लीकेशन फ़ी कितना है, एज लिमिट क्या होनी चाहिए, सारी जानकारी मिल जाती है। इसके साथ ही साथ यहाँ पे किस पोस्ट में कितना सीट रखे गए हैं ये भी आपको यहाँ पे जो है देखने को मिल जाएंगे। तो आप यहाँ पे चेक करेंगे और उसके बाद यहाँ पे आपको जो है यहाँ पे देख सकते हैं, मतलब वैकेंसी से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन है, शॉर्ट नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलते हैं। आप डायरेक्टली नीचे आएंगे ना तो यहाँ पे आपको जो है इंपॉर्टेंट लिंक्स वाले सेक्शन में आपको जो है अप्लाई लिंक का ऑप्शन मिलेगा। और यहाँ पे देखिए अप्लाई ऑनलाइन का भी लिंक है और अगर आप फॉर्म प्रिंट करना चाहते हैं अप्लाई करने के बाद तो इस पर क्लिक करेंगे, नोटिफिकेशन डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस पर क्लिक करेंगे। चलिए आप जो है अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करेंगे तो मैंने आपको दो तरीका बताया फ्रेंड्स इस वेबसाइट पे आने का, ऑनलाइन लिंक पे आने का। अब यहाँ पे आप आ गए हैं तो यहाँ पे देखिए आपको सबसे पहले चूज करना है कि आप जो है अपना जेंडर क्या है, जैसे कि मेल है या फीमेल है। यहाँ पे ऑलरेडी चूजन रहेगा। यहाँ पे आपको अपना स्टेट ऑफ ओरिजिन, किस राज्य के निवासी हैं यहाँ पे आपको बताना है। तो जिस भी राज्य का आप निवासी हैं वो राज्य का नाम आप जो है चूज करेंगे। फिर यहाँ पे आपको जो है ट्रेड अप्लाइड, किस ट्रेड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो सभी ट्रेड आपको यहाँ पे दिखाई देंगे। तो आप जो है इस ट्रेड में से जो भी ट्रेड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस ट्रेड को आप चूज करेंगे। तो क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग आप देख लेंगे कि आप कौन से ट्रेड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। जिसे हमने यहाँ पे जो है हवलदार ऑपरेटर रेडियो एंड लाइन के लिए अप्लाई किया हुआ है। तो देखिए हवलदार रेडियो ऑपरेटर के लिए अप्लाई करने के लिए आपको दो क्वालिफिकेशन है तो अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप दसवीं एंड बारहवीं पास हैं तो आप इसके ऑप्शन को से जाएंगे। अगर आप मान लीजिए दसवीं के साथ साथ आईटीआई कोई किया हुआ है रेडियो ऑपरेटर में तो वो दूसरा वाला ऑप्शन से जाएगा।
तो दोनों ऑप्शन है, तो आप जो भी है अपने अकॉर्डिंग चूज करेंगे। फिर यहाँ पे आपको कास्ट अप्लाइड फॉर, किस कास्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आप एससी हैं या ओबीसी हैं या ईडब्ल्यूएस हैं, तो आप देखेंगे अपने अकॉर्डिंग जो यहाँ पे बताएंगे। और यहाँ पे मान लीजिए अगर आप एक्स सर्विसमैन है तो एक्स सर्विसमैन का ऑप्शन है, और नहीं तो यहाँ पे नन का ऑप्शन है, तो नन आप यहाँ पे टिक रहने देंगे। तो आप अपने अकॉर्डिंग चूज करेंगे। फिर यहाँ पे I agree वाले बटन पे क्लिक करेंगे। एग्री वाले बटन पे क्लिक करते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे अब आपका फॉर्म खुल जाता है। यहीं पे आपको समझना है अच्छे से ताकि आपको कोई भी मिस्टेक ना हो, क्योंकि मेन यहाँ पे है। अब यहाँ पे देखिए आपको मैरिड है कि अनमैरिड है, यहाँ पे आपको जो चूज करना है सिंगल या मैरिड। फिर यहाँ पे आधार नंबर आपको लिख देनी है। फिर यहाँ पे अपना जो है first name, middle name, last name ये बता देंगे। जो भी मैट्रिक पे स्पेलिंग है, मैट्रिक के मार्कशीट पे, उसी के अकॉर्डिंग आपको सभी चीज़ों को भरना है। फुल अपना फादर्स नेम लिखेंगे, फुल मदर्स नेम लिखेंगे। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे इसी फॉर्मेट में आपको लिखना है। जैसे मान लीजिए आपका डेट ऑफ बर्थ जो है यहाँ से पंद्रह स्लैश यहाँ पे देंगे, उसके बाद से जीरो टू स्लैश दो हज़ार एक मान लीजिए आपका बर्थडे है तो दो हज़ार एक इस तरह से आपको जो है लिखना है फॉर्मेट में। कैलेंडर नहीं ओपन होगा। फिर रिलीजन बतानी है कि आप हिंदू मुस्लिम क्या है। यहाँ पे आपको जो है मोबाइल नंबर फिल करना है, यहाँ पे ईमेल आईडी फिल करना है, ये छोड़ दीजिएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे आपका जो है सिलेक्ट कम्युनिटी if any, अगर इसमें से किसी भी कम्युनिटी से आते हैं, जैसे कि यहाँ पे ऑप्शन है देखिए गढ़वाली, अगर इन सब जगहों से आप आते हैं इसमें से कोई भी, तो आप चूज करेंगे। इन लोगों को अलग से छूट मिलता है हाइट में भी, दौड़ में भी। तो जो लोग इस एरिया से आते हैं जरूर अपना जो है कम्युनिटी को चूज करें। असम से आते हैं तो आसाम चूज करें, हिमाचली हैं तो हिमाचली, दार्जिलिंग, तो आप अपने अकॉर्डिंग जो बताएंगे। अगर आप इन जगहों से नहीं आते हैं तो इसको नहीं आपको चूज करना है, सिलेक्ट का सिलेक्ट ही रहने देना है। यहाँ पे अपना प्रॉपर एड्रेस को फिल करना है, जैसे विलेज, पोस्ट, थाना, और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट, फिर यहाँ पे अपना स्टेट का नाम, फिर यहाँ पे पिन कोड। तो सिक्स डिजिट का पिन कोड होता है, आप अपने आधार कार्ड को देखेंगे तो उस पर आपको पता चल जाएगा प्रॉपर एड्रेस और पिन कोड। अगर मान लीजिए आपका जो है कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस मतलब ये है और परमानेंट एड्रेस डिफरेंस है, तो परमानेंट एड्रेस अगर डिफरेंस है तो इसको टिक करेंगे तो परमानेंट एड्रेस फिल करने के लिए अलग से यहाँ पे खुल जाएगा। अगर सेम सेम है तो इसको ऑन टिक ही रहने देंगे, सेम सेम यहाँ पे जो है हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको जो है कास्ट अपना बताना है कि आप जो है ब्राह्मण हैं, कोयरी हैं या राजपूत हैं, चमार हैं, धोबी है, बढ़ई है, लोहार है, ये चीज़ यहाँ पे कास्ट का नाम बता देंगे। और यहाँ पे अपना जो है जाति सर्टिफिकेट को चूज कर लेंगे, अपलोड करना है मतलब उसका स्कैन कॉपी। यहाँ पे आपको जो है साइज बोला गया जेपीजी में 50 से 80 केबी के बीच होनी चाहिए, तो ये चीज़ आप यहाँ पे चूज करेंगे। अब देखिए यहाँ पे जो भी आप पोस्ट चूज करेंगे, जैसे आप अगर मान लीजिए एलडीसी के लिए आवेदन करना चाहते हैं या सॉरी क्लर्क के लिए आवेदन करना चाहते हैं, या जो भी अलग तरह के जितने भी पोस्ट हैं उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे क्वालिफिकेशन आपको भरने का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पे मान लीजिए आप जो है जो भी पोस्ट चूज करेंगे उसी पोस्ट के अकॉर्डिंग क्वालिफिकेशन फिल करने का ऑप्शन आएगा। तो हमने जो है लाइनमैन के लिए यहाँ पे चूज किया हुआ है, जो कि मैंने आपको ऊपर बताया। यहाँ पे देखिए रेडियो ऑपरेटर एंड लाइनमैन, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं मैंने चूज किया हुआ है, तो उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो है क्वालिफिकेशन खुल के आया हुआ है। अब यहाँ पे आपको जो है दसवीं क्लास की जानकारी भरनी है। एक चीज़ ध्यान देंगे, अगर मान लीजिए आप सीबीएसई से पढ़े हुए हैं या सीजीपीए आपका है तो सीजीपीए वाला सिस्टम को जो है आप परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे। ग्रेडिंग सिस्टम जिनका भी होगा वो लोग अपना जो है परसेंटेज जो है ग्रेडिंग को जो है परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे और फिर कन्वर्ट करके परसेंटेज में लिखना है, क्योंकि यहाँ पे जो है ग्रेडिंग वाला सिस्टम जो है ऑप्शन नहीं है। तो आप अगर ग्रेडिंग वाला सिस्टम है तो यहाँ टिक कर देंगे। यहाँ पे देखिए ग्रेडिंग सिस्टम टिक करने का ऑप्शन है, नहीं है तो ऐसे ही छोड़ देंगे। अब यहाँ पे आपको बोर्ड यूनिवर्सिटी का दसवीं क्लास का बोर्ड का क्या नाम है, यहाँ पे देखिए सभी बोर्ड का नाम यहाँ पे आपको दिखाई देंगे, चूज करेंगे। फिर यहाँ पे पासिंग ईयर बताएंगे कि आपने जो है दसवीं क्लास कब पास आउट किए थे, तो ये चीज़ आपको जो है बताना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है टोटल मार्क्स, कितना आपका मार्क्स का था दसवीं क्लास और कितना आपको मिला हुआ है परीक्षा में, ऑटोमेटिक परसेंटेज यहाँ पे आ जाएगा। उसी तरह से बारहवीं क्लास की जानकारी देखिए यहाँ पे इंग्लिश, मैथ एंड साइंस, ये आपका सब्जेक्ट मैंडेटरी होने चाहिए। अगर आप आर्ट से पढ़ाई किए हुए हैं तो आप जो है इस पोस्ट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे बारहवीं class English, math and science आपको मैंडेटरी है। तो आप देखेंगे फिर यहाँ पे इसका भी उसी कंडीशन में बोर्ड का नाम चूज करेंगे, पासिंग ईयर कितना में कितना नंबर मिला है, ये आपको फिल करनी है। फिर नीचे आपको देखिए यहाँ पे अगर मान लीजिए आपको कोई टेक्निकल क्वालिफिकेशन है तो यहाँ पे आप बता देंगे, वरना इसे आप छोड़ते हुए आगे बढ़ेंगे। फिर अगर अदर क्वालिफिकेशन कोई है, किसी भी तरह का ट्रेड या कोर्स किए हुए हैं तो उसको बताएंगे, उसका यूनिवर्सिटी या ऑर्गेनाइजेशन का नाम, पासिंग ईयर, कितना मार्क्स आपको मिला है, ये बता देंगे। अब आपको नीचे आनी है, यहाँ पे देखिए ऑप्शन है are you agree to upload result online. अगर आप Result अपना ऑनलाइन अपलोड करना चाहते हैं इसको टिक करने का, वरना इसे छोड़ देंगे। फिर यहाँ पे आपको देखिए ऑप्शंस आ रहे हैं कि अगर आप ऑलरेडी गवर्नमेंट के आप जो है पर्सनल हैं तो आप चूज करेंगे, यहाँ से आपको रिजर्वेशन मिलेगी। जैसे मान लीजिए आपके माता पिता जो है ऑलरेडी यहाँ पे काम कर रहे हैं तो यहाँ पे नहीं है रिजर्वेशन, इस मतलब पोस्ट के लिए रिजर्वेशन नहीं है। मैंने आपको जब पिछला वाला वीडियो में बताया था उसमें जो है रिजर्वेशन का ऑप्शन आ रहा था कि अगर आप आसाम राइफल्स के पर्सनल हैं तो आप इसे चूज करेंगे। ये ऑलरेडी ऐसे ही चूजन है, ऐसे ही चूजन रहने देंगे। यहाँ पे डिपार्टमेंटल या गवर्नमेंट, अगर मान लीजिए कोई डिपार्टमेंटल या गवर्नमेंट है तो यहाँ पे देखिए इसमें भी रिजर्वेशन नहीं दिया हुआ है इस पोस्ट में। तो हर एक पोस्ट का अलग अलग अपना जो है यहाँ पे खुल के आ रहा है, तो यहाँ पे ऐसे ही चूज रहने देंगे ब्लैंक। अब यहाँ पे नीचे आपको देखिए डॉक्यूमेंट्स अपलोड करनी है। डॉक्यूमेंट्स में क्या है तो फोटोग्राफ और यहाँ पे दसवीं क्लास का मार्कशीट और इसमें से कोई एक आईडी प्रूफ, आईडी प्रूफ आप इसमें से कोई भी लगा सकते हैं, Aadhaar card, voter ID card जो भी आपके पास है चूज करेंगे और उसको स्कैन करके यहाँ पे अपलोड करनी है। ध्यान रहे फोटो और मार्कशीट का जो साइज होनी चाहिए तीस से पचास के बी और जो डॉक्यूमेंट्स का साइज होनी चाहिए पचास से अस्सी के बी। और उसके बाद यहाँ पे आपको नीचे में देखिए ऑप्शन जो है, अगर आपका कोई भी क्रिमिनल केसेस हैं पेंडिंग है तो आप इसे टिक करेंगे, वरना आप इसे छोड़ देंगे, कोई भी व्यक्ति इसको टिक नहीं करेगा, ठीक है, ध्यान रहे।
अब इसके बाद से यहाँ पे आपको जो है प्लेस लिखना है, यहाँ पे आप कहाँ से फॉर्म को फिल कर रहे हैं या अपने विलेज या डिस्ट्रिक्ट का नाम को लिख सकते हैं। इसके बाद से इस कैप्चा कोड को जो है इस वाले बॉक्स में फिल करनी है। फिर यहाँ पे देखिए सबमिट का ऑप्शन है, सबमिट करेंगे। जैसे आप यहाँ पे फॉर्म को सबमिट करेंगे, यहाँ पे जो आपका फॉर्म सबमिट हो जाता है और बोल रहा है कि आपको वेट करिए अलॉटमेंट का, शेड्यूल का, और एप्लीकेशन को स्टेटस को चेक करिए और फॉर्म को रीप्रिंट करिए। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ओके करना है। ओके करते हैं, यहाँ पे देखिए आपका जो है फॉर्म एक्सेप्टेड दिखा देगा और यहाँ पे आपको जो है आईडी नंबर शो कर देगा। आप इसका प्रिंट आउट जरूर निकाल लेंगे, क्योंकि यहाँ पे देखिए साफ साफ लिखा हुआ है कि आपका जो है Assam Rifle Rally Technical के लिए जो है फॉर्म को एक्सेप्ट कर लिया गया है। आपको जो है एक्नॉलेजमेंट स्लिप को भी प्रिंट कर लेनी है, प्लीज़ प्रिंट लिखा हुआ है, और ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को भी प्रिंट करनी है। तो देखिए यहाँ पे दो टैब बना हुआ है, एक एक्नॉलेजमेंट स्लिप को प्रिंट करने का और एक प्रिंट करने का एप्लीकेशन का। तो यहाँ से आप जो है फॉर्म को प्रिंट आउट जरूर कर लेंगे, दोनों ऑप्शन को प्रिंट कर लेंगे। और यहाँ पे देखिए जब भी आप यहाँ पे फॉर्म को अप्लाई कर देंगे उसके बाद से आपको स्टेटस चेक करना है कि आपका जो है अलॉट रैली सेंटर कहाँ जाएगा। रैली जो है असम में ही कहीं ना कहीं जाएगा किसी डिस्ट्रिक्ट में। और यहाँ पे रैली का शेड्यूल क्या है, कब आपको जाना है रैली में, ये चीज़ बाद में आपको आएगा। तो आप स्टेटस जो चेक करते रहेंगे, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है डिफेंस जॉब पोर्टल का, वहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स इस तरह से आपको फॉर्म को अप्लाई करना है Assam Rifles Rally Bharti के लिए। आपको वीडियो फ्रेंड्स कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए जाए तो और देखते रहिए helping forever. Thank you for watching, जय हिंद।